हाई गाइज और वेलकम टू मैं जनल वीडियो स्टार्ट कर उससे पहले मैं सस्तिक ओट वेंग्स यामा मोटर बाइक शोरूम जो रिसेंटली बुझ में ओपन हुआ है उनको ठेंक्स कहना चाहूंगा जिन्हों ने मुझे वर्शन 3 राइड करने के लिए दी जो चलिए गई इस बाइक राइड कर उससे पहले थोड़ी बाइक के चैंजिस इंपैसिफिकेशन के बारे में आपको बताना चाहूंगा जैसा कि आप देख सकते हैं कि इसका जो हैड लेंप वो कंप्लीटली नियू है और उसका जो हैड लेंप है वो एवज़े 250 से इंस्पार है पूरा क आपको कहीं फैमिली के साथ जाना है तो आप कमफोर्टेबली राइड कर सकते हो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी इसमें इस बाइक का रेल लुक देखे हो तो मुझे रेल रुक काफी अच्छा लेका स्पेशल इसके मडगार्ट की वज़े से इसके हम टैंक की बात करें तो वर्जन 2 से वर्जन 3 का टैंक पूरा न्यू है थोड़ा सा टैंक वाइड कर दिया है और इसकी सीट है वही बहुत कमफोर्टेबल है पोर दे पीलियन एथ वेलेस्ट राइडर तो गाइस बात करते है इस बाइक एंजिन की तो इसमें आपको 149 CC का एंजिन मेलेगा 13.2 BHP का मैक्सिमम बार प्रडूस करेगा 8000 RPM और 12.8 Nm के टौक प्रडूस करेगा गाइस बाइक के इंजिन कम कंपर करें वर्जन 2 से सो इसके जो फिकर से वह एक्जर्टली सेम है वर्जन 2 से यहां पर कोई चेंज नहीं कोई स्वादर पावर नहीं अब इसमें नियु यह है कि अब आपको इसमें ABS मिल जाएगा एफ़ तापको प्रेजर मिलता ही था जैता कि आप देख सकती कि आपी दो बाइक से जो ब्लू वाली है वो फ्ज़ेड एस है और जो ब्लैक है वो सिफ एफ ज़ेड है अब दोनों में में डिफ्रेंट्स यह ह है कि और यह पर आपको टैंक के ऊपर जो रावट से उसमें अपनेसिन मिलेगा और जो है यह उसमें आपको नहीं मिलेगी अपको बेले पेन है इसका इंस्ट्रूमन चांसल उसमें इन्वर्स-डिस्पलेड दिस्प्लेड गई है गाई उससे बेनेफिट यह होगा कि जो ड τब्रेस बाइसे इस फ्रेस रोम प्राईजेज यह इसक पीडण 1.30.000 छापका है जो आया समपनी केमond एक कमपनी कीमेलिज 45डा में कलेम करेसी है एक तो हिल्क भाइक इस बाइक का यह सुनिख शो जातें एक बाइक का गटना केशा है okay so guys I am on the FZ version 3 and let me start this bike guys bike होगी start जिमनने डाल दी first gear में और let's go I must say the handling is superb of this bike and the bike बहुत की स्मूथ सले है मुझे और उसका न्यू टैंक है फोड़ा सा बिग है और guys उसका जो अपड़ेटर मिजह से वो बाइक को अलग लुक देते हैं obviously the bike looks cool and also और उसका जो लुक है वो एकडम से हमको देखे देता है पीछे वी के इसली अबल तो सी देरेर वीव और रोड there is little bit change in the speedometer of the bike guys मैंने मेरी चैनल पर अल्रेडी एफ़र वर्शन 2 का रिव्यू किया है और अब मैं version 3 चला रहा हूँ तो obviously मुझे लगा कि जो नया version है obviously अच्छा है version 2 से और total response की बाद करें तो बहुत ही अच्छा total response है एकडम और ये bike guys perfect है for 30 years और riding posture committed नहीं है बहुत ही अच्छा riding posture है bike का the bike looks amazing और बाइक की stability बहुत ही अच्छी है और पावर भी काफी अच्छा है engine का और जो engine की smooth नहीं से बहुत smooth bike है guys ये engine is very much smooth और मुझे seat भी से comfortable देगी guys अब मैं बात करना जाओंगा इसके gearbox और clutch की so slipper clutch नहीं है लेकिन फिर भी clutch smooth है and also the upshift and downshift also smooth और switch की quality भी भुझे बहुत ही अच्छी लगी और अच्छी है bike इसके fuel tank बहुत ही अच्छा लग रहा है मैं आपको बोला यहां पर थोड़ा सा problem है देखो थोड़ा सा लूज है speedometer is really attractive guys यह जो नया color डाले speedometer में उससे कहें कि देखो अभी बहुत ही जूप है लेकिन फिर भी आप easily इसको read कर सकते हो कि कि किने speed में चल रही है bike और वो सब guys I think यह bike बहुत सारे चनों को competition देगी क्योंकि मुझे तो अभी तक कि यह best लगी 150 सेगमेंट में क्योंकि इसका look वो भी अच्छा कर दिया super sporty look हो गया इस bike का I mean sporty look और इस bike का weight भी उतना ज्यादा नहीं है we can say that this bike is a perfect for city riding and the commuting and also guys braking is nice so guys अब तो आपको इसमें ABS भी मिल रहा है single train ABS front wheel में ABS है और braking मुझे अच्छी लगी इसकी so guys I must say कि जो Yamaha है उसने बहुत ही अच्छा काम किया है और एक अच्छा और फ्रेश लुक दिया है अफ़िट वर्शन 3 को so guys this was my opinion about the FZ version 3 and guys this was my opinion about the FZ version 3 and guys this is the headlamp you will get LED reflectors you will get the headlamp in this headlamp guys this is 5 color option available in FZ you will get the metric black and racing blue in FZ you will get the metric black and racing blue in FZS you will get the metric blue, matte black and grey and cyan blue guys this was all about the FZ version 3 hit that like button if you like this video and also subscribe to this channel for more videos like this and also press the bell icon bye bye guys take care and ride safe